दोस्तों, इस समय केरला स्टोरी के बारे में तो आप खूब ही सुन रहे होंगे, खूब चर्चा है जोरों शोरों से कि केरला स्टोरी ने इतना कमा लिया, केरला स्टोरी ने हिंदुओं की आंखें खोल दी है, केरला स्टोरी ने सच बताया है, ये बताया है, वो बताया है कि केरला में कैसे जो है बड़े तादाद में हिंदुओं का धर्म परिवर्तन करवाया जा रहा है। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है दोस्तों कि केरला स्टोरी में बड़े तादाद में हिंदुओं की जो है धर्म परिवर्तन करवाई जा रही है। केरला से ठीक इतर मैं आपको उत्तर प्रदेश स्टोरी लेकर चलती हूँ। जी हाँ, उत्तर प्रदेश में क्या स्टोरी है वो आपको बताया गया है, आपको जानकारी है कुछ कि उत्तर प्रदेश के बरेली के अंदर क्या खेल चल रहा है, कैसे मुसलमान लड़कियों को हिंदू बनाकर उसकी शादी हिंदू लड़के से करवाई जा रही है। इस बारे में कोई जानकारी है भी या नहीं? नहीं होगी, क्योंकि ये खबर कहीं से कहीं तक छपी ही नहीं है और ना ही आपको बताने की किसी ने हिम्मत की है कि कैसे उत्तर प्रदेश के बरेली के अंदर एक बहुत बड़ा और घिनौना खेल खेला जा रहा है। इस समय सुदीप्तो सेन की द केरला स्टोरी फिल्म चर्चा में है। इसमें दिखाया गया है कि कैसे आतंकी संगठन आईएसआई से जुड़े लोग हिंदू और ईसाई लड़कियों को निशाना बनाते हैं, फिर उन्हें इस्लाम कबूल करवाकर सीरिया भेज देते हैं। डायरेक्टर इसे सच्ची घटना पर आधारित फिल्म बताते हैं। इसके उलट एक सच्ची कहानी जो है दोस्तों, डायरेक्टर तो क्या बता रहे हैं क्या नहीं बता रहे हैं, वो तो कोर्ट रूम में कुछ और ही कह रहे हैं और व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी पे कुछ और ही कहा जा रहा है। लेकिन इससे ठीक उलट एक सच्ची कहानी जो है उत्तर प्रदेश के बरेली में चल रही है। यहाँ मुस्लिम लड़कियों को हिंदू बनाया जाता है, फिर उनके हिंदू प्रेमियों के साथ उनकी शादी करवा दी जाती है, यानी कि हिंदू लड़कों से उनकी शादी करवा दी जाती है, ऐसा खबर निकलकर सामने आया है। दैनिक भास्कर की ये रिपोर्ट बताती है। दैनिक भास्कर इस पूरे खबर की छानबीन करते हुए ये जानकारी साझा करते हैं कि वहां पर पहले मुस्लिम लड़कियों को हिंदू बनाया जाता है और फिर उन लड़कियों की शादी हिंदू लड़के से करवा दी जाती है, यानी कि सीधे तौर पर धर्मांतरण का खेल चल रहा है। धर्मांतरण और शादी का ये काम मणिनाथ के अगस्त्य मुनि आश्रम के आचार्य पंडित के के शंखदार करवाते हैं। पिछले 10 साल से 78 लड़कियों का धर्म परिवर्तन ये करवा चुके हैं और इनकी शादी भी करवा चुके हैं। अब ये वीडियो जैसे कि सोशल मीडिया पर सामने आया है, लोग सवाल उठा रहे हैं, लोग सवाल उठा रहे हैं और पूछ रहे हैं कि क्या मोदी जी उत्तर प्रदेश के अंदर, क्या योगी जी उत्तर प्रदेश के अंदर इस धर्मांतरण वाली कहानी पर, जो सच्ची कहानी है, जो फैक्ट है, जो खुद जिसने धर्म परिवर्तन कराया है वो खुद कबूल कर रहे हैं कि हाँ मैंने करवाया है, क्या इस पर वोट मांगेंगे?
क्या ये धर्मांतरण जो है ये सिर्फ और सिर्फ एक कौम के लिए है, बाकी कौम के लिए नहीं है? बाकी कौम का क्या, जिसमें 78 लड़कियों को एक साथ, जी हाँ दोस्तों, अब तक की अगर मैं बात करूं तो 78 लड़कियों का धर्म परिवर्तन करवाया जा चुका है, लेकिन इस पर कोई शोर, कोई हंगामा, कोई दिखाने वाला खबर भी नहीं है, कोई बताने वाला भी नहीं है कि क्या से क्या उत्तर प्रदेश के अंदर खेल चल रहा है। योगी बाबा के राज्य में धर्मांतरण कितने धड़ल्ले से हो रहा है। लव जिहाद पर आवाज उठाना है, कानून बनवाना है, मुस्लिम लड़कियों को जो है खूब इस तरीके से विवादित टिप्पणियां करना है, लेकिन जहां पर मुस्लिम लड़कियों के धर्मांतरण की बात आती है उस पर सबके सब चुप हो जाते हैं। मैं ये खबर दिखाना चाहूंगी दोस्तों, ललन टॉप की, ललन पोस्ट की खबर है। उन्होंने शेयर करते हुए लिखा है कि यूपी के बरेली में चल रहे धड़ल्ले से धर्म परिवर्तन का धंधा, पंडित कृष्ण कुमार शर्मा अब तक 78 मुस्लिम लड़कियों का धर्म परिवर्तन करके हिंदू लड़के से शादी करवा चुके हैं, ऐसा वो खुद कबूल कर रहे हैं, वीडियो में कहा जा रहा है। सदफ आफरीन लिखती है कि उत्तर प्रदेश के जिला बरेली के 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 शंखधार पंडित ने पिछले 10 साल में 78 मुस्लिम लड़कियों का धर्मांतरण किया जा चुका है। पंडित के के शंखधार मुस्लिम लड़कियों को पहले धर्मांतरण करवाते हैं, फिर हिंदू लड़के से उनकी शादी करवा देते हैं। अगर कोई प्रेम करता है तो फिर धर्म परिवर्तन क्यों? लव जिहाद के नाम पर दिन रात समुदाय विशेष को टारगेट करना। अब सवाल ये है कि धर्मांतरण को क्या नाम देगा गोदी मीडिया और नफरतजीवी लोग? तो ऐसे तमाम सवालात जो है वो उठाए जा रहे हैं। लेकिन दोस्तों एक बात ये है कि जिस तरीके से लव जिहाद को लेकर इतना हंगामा होता है, क्या इस पर हंगामा नहीं होना चाहिए? क्या इस पर सरकार को कानून नहीं बनाना चाहिए? क्या सरकार को ऐसे लोगों के खिलाफ कार्रवाई नहीं करनी चाहिए? अभी कुछ ही महीने पहले की बात है जब उत्तर प्रदेश के अंदर कहा गया कि कई हिंदुओं का धर्मांतरण कराया गया है, किसी मौलवी का नाम लिया गया, किसी मौलाना का नाम लिया गया और उसको कई महीनों तक जेल में रहना पड़ा था कि उन्होंने धर्मांतरण करा दिया है। इस वजह से उत्तर प्रदेश पुलिस और एसटीएफ जो है उठाकर ले गई और कई महीनों तक जेल में बंद रखा था। तो क्या ऐसे तथाकथित बाबाओं को पुलिस कार्रवाई करेगी? क्या इन लोगों के लिए जेल का रास्ता जो है वो दिखाई दिया जाएगा? जेल के रास्ते इनके लिए खुलेंगे? क्योंकि जिस तरीके की चीज़ें ये खुद एक्सेप्ट कर रहे हैं, कबूल कर रहे हैं और खुद कह रहे हैं, एक बहुत बड़ा आर्टिकल भी छपा है दोस्तों दैनिक भास्कर पर, और उसमें लिखा हुआ है कि कैसे वो फेसबुक के ज़रिए लड़कियों से कनेक्ट होते हैं, बातचीत करते हैं, फिर उनसे नंबर शेयर करते हैं और नंबर शेयर करने के बाद उनसे बातचीत में एक लड़की जो है उन्होंने बताया कि कैसे हिंदू लड़के ने उसको शादी करने का प्रॉमिस किया और फिर उसने जब शादी करने का वक्त आया तो वो मुकर गया। तो फिर इस पंडित जी ने, जो तथाकथित पंडित है, वो क्या करते हैं कि वो उससे फ़ोन नंबर लेते हैं और फ़ोन करके उससे बात करते हैं और कहते हैं कि तुम, और उसके परिवार वाले से बात करते हैं तो परिवार वाला कहता है कि हम मुस्लिम लड़की के हाथ का रोटी कैसे खा सकते हैं, उसके हाथ का पानी कैसे पी सकते हैं। तो ये जो है इन्होंने धर्मांतरण करा दिया और फिर उस लड़के से शादी करा दिया। और इस तरीके की चीज़ें जो है धड़ल्ले से उत्तर प्रदेश के अंदर की जा रही है, लेकिन इस पर तमाम नफरती लोग जो है वो चुप है। तमाम जो गोदी मीडिया है वो भी चुप होगा, वो भी नहीं बताएगा, वो भी खुलकर आपको कुछ कहानी, कुछ जो सच है वो नहीं बताने की हिम्मत करेगा, साहस नहीं जुटाएगा कि वो कैसे जो है एक पार्टी के खिलाफ जो है हमेशा नतमस्तक रहते हैं। उनका झुकाव सिर्फ और सिर्फ एजेंडे पर काम करना होता है, सच क्या है, फैक्ट्स क्या है, इस पर बात नहीं की जाती। बात होगी तो सिर्फ और सिर्फ नफरत फैलाने वाल फैलाने वालों के साथ खड़े रहेंगे। नफरत फैलाना है कैसे, इसके लिए वो पूरे वक्त 24/7 जो है एक्टिव रहेंगे। फिर तो इनकी जो रातों की नींद, दिन का चैन, सब कुछ छिन जाएगा सिर्फ और सिर्फ नफरत फैलाने में कि इसी में मज़ा है और इसी में खुश करना है आका को। और आका को खुश करने के चक्कर में किस तरीके से प्रोपोगंडा देश के अंदर फैलाया जा रहा है वो आपके सामने है। दोस्तों, इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया है, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।